स्वागत है विद्यार्थियों आपका हमारे चैनल पे। हम आपको CUET की इंग्लिश बता रहे हैं। जि, जिन जो स्टूडेंट्स एस्पायरेंट हों वो इससे लाभ उठा सकते हैं। वैसे ही क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। तो चलिए प्रैक्टिस करते हैं और आप शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके पास वीडियो मिलता है तो आप जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं CUET की, जाना चाहते हैं यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए, तो ये आपके लिए ज़रूरी होगा। इसके अलावा अगर हिंदी नहीं, आप इंग्लिश नहीं, अगर आप कह रहे हैं कि हिंदी कर रहे हैं तो हिंदी की भी क्लास हम पढ़ा रहे हैं, ठीक। हिंदी इंग्लिश में आप जिस लैंग्वेज में सही आपको लगे। चलिए देखेंगे। देखिए अब इसमें क्या है, पैसेज एक दिया है, इसको पढ़ना। I turn towards the ticket windows knowing that they are on the third level at Grand Central. Grand Central तक पहुंचने के लिए मैं मुड़ा टिकट विंडो की ओर, टिकट विंडो की ओर मुड़ा, क्योंकि मैं जानता था कि ये थर्ड लेवल एट ग्रैंड में टिकट ये मिलेगा। और सेंट ग्रैंड सेंट्रल की I could buy tickets, मैं वहाँ टिकट खरीद सकता था। That would take Louisa and me, और जो ये टिकट हमको लुइस, हमको लुइसा को कहीं भी यूनाइटेड स्टेट्स में ले जाते थे जहाँ हम जाना चाहते थे। इन the year अठारह सौ चौरानबे में we wanted two tickets to Galesburg. अठारह सौ चौरानबे में बता रहा है कि दो टिकट हमको ज़रूरत थे गेल्सबर्ग के। और लियनसन, have you ever been there, क्या आप वहाँ रहे हैं? ये it is a wonderful town, बहुत अच्छा अद्भुत शहर है। और with big old frame house, बड़े बड़े घर हैं, ह्यूज लॉन है, ट्रेमेंडियस विशाल पेड़ हैं वहाँ पर, हुज ब्रांचेज उनकी शाखाएं सरों तक ऊपर जाती हैं, गलियों तक पहुँचती हैं और छत तक जाती हैं। और अठारह सौ चौरानबे में summer evening were twice as long, गर्मियों के जो, जो दिन थे, शाम, गर्मी की शामें लंबी होती थी। और people sat on out of their lawn, घर के बाहर लोग लॉन में बैठते थे। व्यक्ति पुरुष क्या करते थे, सिगार पीते थे और शांतिपूर्वक बात करते थे। स्त्रियां क्या करती थी, वेविंग पाम लीफ, जो बड़े बड़े पेड़ों की पत्तियों से पाम लीफ की पंखे बनाती थी। With the fire flies around के, अच्छा फायर फ्लाइज जो हैं, मक्खियाँ जो है चारों ओर होती थी। इस तरह का शांतिपूर्ण वहाँ का गेल्सबर्ग के बारे में बताया गया है। To be back there with the first world war, प्रथम युद्ध से, से पूर्व और बीस वर्ष पूर्व, the world war second over forty years in the future, I wanted two tickets for that. कवि कह रहा है कि, लेखक कह रहा है कि मैं वहाँ जाना चाहता था। ठीक, ये पैसेज है आपका, पढ़ सकते हैं इसको। पैसेज पढ़ने की आदत डालिए। इंग्लिश की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो एक बात याद रखिएगा कि जितना आप इंग्लिश को पढ़ेंगे, हम्म, उतना आप पैसेज कर लेंगे। ठीक, पैसेज इसलिए परीक्षाओं में दिया जाता है, ज़रूरी दिया जाता है कि ताकि देखें कि आप इंग्लिश पढ़ सकते हैं, बोल सक-, समझ सकते हैं कि नहीं, और उससे क्योंकि इस पैसेज में ग्रामर के सारे रूल आ जाते हैं, ठीक, इसीलिए पैसेज ज़रूर होता है। तो पैसेज की प्रैक्टिस ज़रूर करिए। हम दिए हैं, इसको आप पढ़ भी सकते हैं रोक करके, समझ सकते हैं बेहतर तरीके से। चलिए प्रश्न करेंगे अब।
पहला प्रश्न दिया है, why did the author and Louisa go to the third level of Grand Central के थर्ड लेवल पे क्यों गए लेखक और लुइसा, क्यों गए, क्यों गए थे? टू विजिट टिकट विंडो नहीं, गेट इनटू ट्रेन नहीं है, ये भी नहीं है, और क्या टू बाई टिकट, क्या होगा, बाई टिकट खरीदने के लिए वो ग्रैंड सेंट्रल में गए थे। अच्छा, अगला क्या है, अगला देखिए, how did the author describe the beauty of Galesburg की सुंदरता को किस प्रकार उसने वर्णन किया हुआ है। तो आप चारों ऑप्शन देखिए, किस प्रकार की सुंदरता का वर्णन गैल्सबर्ग के लिए किया गया है। गैल्सबर्ग में क्या था, पैसेज पढ़ के दिमाग में एक बार बैठा लीजिए क्या क्या चीज़ें थी। Beautiful town having modern frame नहीं था, it was a big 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 lawn huge tree, ये भी नहीं है। Most part of city is wonderful town with greenery, ये नहीं, इट ये है आपका चार। देखिए, it was a wonderful town with big old, old है फ्रेम, मॉडर्न फ्रेम नहीं है, ओल्ड फ्रेम थे। Houses huge lawn and big tree. तो ऑप्शन नंबर आपका क्या सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा आपका चार। ठीक, अगला देखिए, अगला है आपका number three, what were the women doing on long summer evening. महिलाएँ जो थी लंबी लंबी शाम को क्या करती थी, क्या करती थी महिला, बताइए क्या क्या करती थी महिलाएँ, पुरुष क्या करते थे, इसमें महिला पूछा गया है। They were talking about peaceful world नहीं है, they were talking quietly sitting ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, आप समझ गए होंगे। पहला, पहला है ऑप्शन, क्या करती थी, they were weaving palm leaf fan, जो महिलाएँ थी वो ये करती थी, बड़े पत्तों की पेड़ों जो है पंखे बनवाती बनाती थी। हम्म, अगला क्या है, अगला देखेंगे, where do the branches of huge tree meet, बड़े बड़े पेड़ों की शाखाएँ कहाँ पर मिलती थीं, कहाँ पर मिलती थी, कहाँ पर मिलती थी, ओवर हेड, छत के मतलब सरों के ऊपर से निकल के जाती थी, और कहाँ छतों पे लगती थी और गलियों में। हम्म, जो शेख शाखाएँ थी पेड़ों की उनके बारे में बताया गया। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, बाकी ये नहीं सही है, रोड साइड नहीं, बिहाइंड द रूफ नहीं, ओवरहेड नहीं है। ठीक, अच्छा, अगला देखिए, अगला क्या है, अगला देखेंगे, इन द सेंटेंस, इस वाक्य में, एंड इन 1894, क्वेश्चन को पढ़िए, क्वेश्चन में क्या दिया है, लेखक चाहता था अठारह सौ चौरानबे की समर इवनिंग में, the author uses the term fireflies, शब्द आया है ना आपका फायरफ्लाइज, आपको अर्थ बताना है फायर फ्लाइज का। फायर फ्लाइज, फायर फ्लाइज का अर्थ बताना है, क्या होगा अर्थ फ्लाई फायर फ्लाइज का? देखिए fire flies, flying, flying the fire नहीं है, एन बग विथ फ्लावर नहीं है, an insect whose tail produces light, ये होगा ऑप्शन आपका थर्ड नंबर। जुगनू जिसे कहते हैं, जुगनू, जुगनू को फायर फ्लाइज कहते हैं, ठीक। तो ऑप्शन नंबर आपका तीन सही हो जाएगा। अगला क्या है, देखिए पैसेज फिर दिया हुआ है आपका, हम्म, पैसेज पढ़ने की प्रैक्टिस करिए अधिक से अधिक। हम्म, तो चलिए अब ये पैसेज हम पढ़ेंगे ध्यान से। International trade represents a significant share of gross domestic product. जो इंटरनेशनल ट्रेड है ये दिखाता है कि महत्वपूर्ण योगदान जीडीपी का कितना है। While international trade has been present through much of history, international जो ट्रेड है वो उपस्थित है, पूरी इतिहास को एक कवर करता है। Its economic, social and political importance has been on the rise of recent century. और जीडीपी से हमको पता चलता है किसी देश की मतलब सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक दशा का उठती गिरती जीडीपी से रिसेंट सेंचुरी मतलब कि शताब्दियों का पता कर चलता है, उस युग का पता चलता है, उस काल का पता चलता है। ये है इंडस्ट्रियलाइजेशन, एडवांस इन टेक्नोलॉजी। देखिए जो औद्योगिकरण हुआ है, जो टेक्नोलॉजी बढ़ी हुई है, ट्रांसपोर्टेशन बढ़ा हुआ है, यातायात, ग्लोबलाइजेशन जो वैश्वीकरण हुआ है, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन जो आ गए हैं इस समय परिवर्तन के युग में, and outsourcing are all having a major impact on the international trade system. ये जो जितना बदलाव हुआ है इसमें व्यापार करने के सिस्टम को बहुत हद तक प्रभावित किया हुआ है। क्या कह रहा है, increasing international trade is crucial to the continuance of globalization. International trade is in principle not different from domestic to motivation. Globalization के इस दौर में व्यापार करने का जो स्कोप है वो अत्यधिक विशाल होता जा रहा है। ये domestic as the motivation and the behavior of the parties is across a border or not. The main difference is that international trade, international trade के विषय में बताया गया है। International trade is typically more costly than domestic trade. बताया गया है कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है वो आंतरिक व्यापार से महँगा पड़ता है। Another difference between domestic and international trade is that factors of production, और दोनों के बीच में फ़र्क ये है कि दोनों के उत्पादन का जो तरीका है वो अलग होता है। Such as capital and labour are typically more mobile with a country than across the country. और ये इस चीज़ का फ़र्क है कि कैपिटल एंड लेबर, मुद्रा और धन, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो एक दूसरे देशों में जिनका आदान प्रदान होता है। तो विद्यार्थियों पढ़िएगा फिर से ये पैसेज, थोड़ा सा इकोनॉमिक बेस्ड है, ठीक है, हो सकता है थोड़ा सा इसीलिए टफ लगे आपको, टफ पढ़ने का भी प्रयास करिए करिए, ठीक। चलिए इकोनॉमिक पैसेज था ये, देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा फिर से। चलिए अगला क्या है, अगला है which of the following is one of the factors of production. प्रश्न है कि उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? ये है, कौन सा है उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण तत्व? वो है आपका प्रॉफिट है, कॉस्ट है, लॉस, कैपिटल है। कैपिटल है तो जनरल चीज़ से भी निकला है, कैपिटल है। What is the synonym of mobile? Mobile का क्या होता है? मोबाइल माने होता है चलता फिरता। अगर आपको मोबाइल का नाम अर्थ मालूम हो लिख लीजिए, मोबाइल फिर मतलब चलता फिरता, मतलब मूवेबल, नंबर दो ऑप्शन होगा। और क्या होगा? Which one of the following is a major impact on international trade? International trade में महत्वपूर्ण परिवर्तन कौन सा आया हुआ है? तो यह हुआ आया हुआ है क्या? इंडस्ट्रियलाइजेशन, दो नंबर दो होगा। है according to the author increasing international trade, बढ़ता हुआ राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किस चीज़ को जन्म देता है? देखिए नंबर तीन है, is crucial to the contingence of the globalisation, ये होगा आपका नंबर तीन होगा। अगला, what is the main difference between international and domestic trade? अंतर्राष्ट्रीय और आंतरिक व्यापार में अंतर पूछा गया है, क्या है, क्या है आप पता है ना? इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मार्केट में अंतर यही है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार महँगा पड़ता है, तो वही जो ऑप्शन में आप आया, आया है आपका दसवें का आपका हो जाएगा आंसर कौन सा हो जाएगा? Number two, one is more costly than the other, हाँ, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार महँगा है। अगला क्या है, देखिए देखिए इसमें आया हुआ जो है वो आपको बताना है सिनोनिम। राइट का सिनोनिम क्या होगा, राइट का समानार्थी शब्द क्या होगा, क्या होगा ये बताना है आप। ये तो सरल है, आप समझ रहे होंगे। राइट को करेक्ट भी कहते हैं, राइट और करेक्ट बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, एक ही चीज़ें हैं। बाकी मार्क मतलब निशान लगाना, किसी चीज़ को ध्यान से देखना, मार्क करना, ठीक है। ये स्ट्रेट माने सीधा, फिनिश माने समाप्त करना, ये सन करेक्ट हो जाएगा। अगला है नंबर ट्वेंटी सेवन है, अरेस्ट का पूछा गया है, क्या पूछा गया है इसमें?
एप्रीहेंड है, एप्रीहेंड, ठीक है। एप्रीहेंड का मतलब होता है पकड़ना, हमने पहले बता दिया आपको। अरेस्ट इसका है। अप्रीहेंड का होता है to take into custody, किसी को अपनी कस्टडी में लेना उसको कहते हैं अरेस्ट करना या एप्रीहेंड होता है, ठीक। एज ए सस्पेक्टेड क्रिमिनल किसी को पकड़ना होता है एप्रीहेंडेड है। अरेस्ट तो जनरल वर्ड है, आपको मालूम होगा। एप्रीहेंड भी कहते हैं पकड़ना, ठीक। A double P R E H E N D, apprehend. Apprehend means पकड़ना, तो पकड़ने के अर्थ के लिए आता है एप्रीहेंड और अरेस्टेड है। अगला क्या है? अगला है स्टम्पी। क्या है स्टम्पी? स्टम्पी का बताना है आपको। स्टम्पी का मिलता जुलता शब्द कौन सा है? स्टम्पी। स्टम्पी देखिए होता है शॉर्ट एंड थिक, बोलते हैं शॉर्ट एंड थिक, छोटा और पतला हो उसको कहेंगे स्टम्पी। और इसको और क्या कह सकते हैं? इसका होगा पडगी, पडगी बोलेंगे। स्टम्पी मीन्स पडगी। कंसील देखिए सरल शब्द है, कंसील माने छुपाना होता है, किसी चीज़ की रहस्य को, किसी बात को, किसी भी चीज़ को छुपाना। तो इसका क्या हो जाएगा मिलता जुलता शब्द, सिनोनिम क्या होगा? इसका सिनोनिम हो जाएगा हाइड। क्या होगा? हाइड, छुपाना। इफिशियंट, इफिशियंट मतलब होता है योग्य, कुशल, हम्म, योग्य हो जाता है ना, योग्य। तो ये, ये मिस स्पेल्ट में भी आ सकता है आपका, E double F I C I E N T, efficient. ये तो इफिशियंट का क्या हो जाएगा? इफिशियंट का हो जाएगा किसी चीज़ के लिए, किसी चीज़ के लिए योग्य होना, सक्षम होना। तो इसका आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका फोर है, ठीक। ऊपर नीचे हो गया थोड़ा, मिसिंग प्रिंटिंग मिस्टेक है। इफिशियंट मीन्स कैपेबल होता है। चलिए अगला क्या है? अगला देखिए, अब आपकी परीक्षा में सिनोनिम एंटोनिम भी आएंगे। हमारी जो वीडियो में पड़ी हुई हैं वोकैब डोज के नाम से, इसमें आप हेल्प ले सकते हैं। वोकैब डोज में आपको वर्ड मिलेंगे, हाँ, जो आपकी परीक्षा में मदद करेंगे। तो ये अब आपको अपोजिट बताना है, अपोजिट यानी एंटोनिम है, कॉन्ट्राडिक्शन है। देखिए कॉन्ट्राडिक्शन माने क्या होता है? दो चीज़ें वि-, वि-, विरोधी होना, विपरीत होना, ठीक है। A lack of agreement, contradiction माना होता है जहाँ पर समझौता ना हो, हाँ, जहाँ पर कोई समझ, आपसी समझ ना हो, लैक ऑफ एग्रीमेंट बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्शन। बिटवीन किसी भी ओपिनियन में, किसी भी एक्शन में ओपिनियन में, किसी भी एक्शन में अगर समझौता ना हो, सहमति ना हो, तो उसको कहते हैं दो बातों में कॉन्ट्राडिक्शन है। कॉन्ट्राडिक्शन है तो सहमति नहीं है तो कॉन्ट्राडिक्शन बोलेंगे, सहमति है तो सहमति की इंग्लिश होगी एग्रीमेंट। आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगला है, अगला है रिलिंक्विश। रिलिंक्विश माने होता है छोड़ना या त्यागना, ठीक, उसको कहते हैं रिलिंक्विश। रिलिंक्विश है तो रिलिंक्विश का अपोजिट क्या होगा? अपोजिट क्या होगा? छोड़ना, त्यागना, लीव करना, एबंडन, एब्डिकेट, बहुत से वर्ड हैं, ठीक। किसी भी पद को या किसी भी चीज़ को हम स्वेच्छा से छोड़ देते हैं, ऊंचा पद को, जैसे भगवान रामचंद्र जी ने छोड़ दिया था ना सिंहासन अपना, गौतम बुद्ध जी ने छोड़ दिया था, हम्म, भगवान गौतम बुद्ध। तो इसमें तो इसके लिए आएगा आपका रिलिंक्विश आएगा, ठीक। तो इसका अपोजिट क्या होगा? किसी भी चीज़ को बनाए रखना, तो इसका क्या ऑप्शन होगा? रिटेन। रिटेन माने बनाए रखना। अच्छा है, अगला है अनप्रेडिक्टेबल, थर्टी थ्री का अनप्रेडिक्टेबल, जिसकी भविष्यवाणी ना की जा सके, भविष्यवाणी ना की जाए, अनप्रेडिक्टेबल, तो इसका होगा आपका डिपेंडेबल। डिपेंडेबल, डिपेंडेबल मतलब जिस, जो चीज़ विश्वसनीय हो, जो चीज़ रिलायबल हो, R E L I A B L, reliable हो, जो विश्वसनीय हो, और अनप्रेडिक्टेबल पता ही नहीं, अनिश्चित है। That can not be predicted between because it changes a lot, कोई चीज़ बहुत जल्दी बदलती है तो उसको कहते हैं अनप्रेडिक्टेबल। हम्म, अब डिपेंडेबल मतलब विश्वसनीय है, जिस पर भरोसा किया जा सकता है, जिस वो चीज़ निश्चित है, ठीक। अगला है, अगला है आपका स्टर्न। देखिए ये स्टर्न दिया हुआ, इसका अपोजिट बताना, ये सारे अपोजिट चल रहे हैं अब। स्टर्न मतलब होता है सख्त। बात करें स्टर्न के अगर हम सिनोनिम की तो हो जाएगा आपका सीरियस, स्टर्न का मतलब सीरियस, और स्ट्रिक्ट और डिफ़िकल्ट, और डिफ़िकल्ट है, ठीक। तो स्टर्न आता है सख्त है, जो सीरियस है, जो डिफ़िकल्ट है, जो झुकता नहीं है, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आपका जो उदार है, लीनियंट है। क्या है? लीनियंट। पोलाइट भी वैसे इसमें आ सकता है, आप पोलाइट को भी ले सकते हैं, तो इसमें दो आप कह सकते हैं, दो, दो जो अपोजिट आ जाएगा। हम्म। सस्पिशन, सस्पिशन मालूम होगा आपको, शक होता है, सुबह होता है, डाउट होता है, ठीक, संदेह होता है। तो इसको क्या कहेंगे? इसका अपोजिट क्या होगा? इसका होगा जिस चीज़ पे शक है, तो इसका आपका बन जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा अनरीजनेबल, ठीक, अपोजिट। चलिए विद्यार्थियों, ये हमने आपको कुछ क्वेश्चन बताए, आपकी CUET के थे, शेयर करिएगा वीडियो, और हम आपकी इंग्लिश हम आपको पढ़ाते रहेंगे, ठीक। इंग्लिश का फाउंडेशन कोर्स है और इंग्लिश की वोकैब, वोकैब में दिक्कत हो रही है तो आप वोकैब देख लीजिएगा, वर्ड्स मिलेंगे जो अच्छे वर्ड्स हों, अच्छे सभी हैं लेकिन जो आपको ना आते हो, आपको कठिन लगे वो नोट कर लीजिएगा। इसी तरह से हम वीडियो बनाते रहें, पढ़ाते रहें, इसके लिए हमारे चैनल को आप लोग सपोर्ट करिएगा। हम्म, बिना आपके सपोर्ट के चैनल कैसे कोई चल पाएगा, कोई नहीं चल पाएगा किसी का भी हो। सपोर्ट करिएगा और शेयर करिएगा, ठीक, शेयर करिएगा, तब फिर मिलेंगे अगली क्लास में। नमस्कार।